श्री गनेश आय नमः नमश्कार दोस्तों ये राशी फल चंदर राशी पर आधारीद है चंदर्मा मन का कारक है हमारे मन और मश्तिष्क पर चंद्रमा का गहरा प्रभा होता है हमारे रोज की जीवन में चंदर्मा की वजगे से हम काफी बदलाव महसूस करते है और आज आपकी कुंडली में चंदरमा की पोजिशन काफी अच्छी है जी हाँ चंदरमा इस दिन आपकी कुंडली में दूसरे भाव में रहेंगे यानि धन भाव में रहेंगे ये दिन आपके लिए सफलता लाएगा आपके अटके हुए काम पूरे हो जाएगे मन पसंद रहेगा, खुशनुमा माहोल रहेगा, नोकरी में और बिजनेस में दोनों जगे आपको लाभी लाभ मिलने वाला है जी हाँ धनभाव में चंद्रमा होने से आपको धन की प्राप्ती हो सकती है, आपके बिजनेस में मुनाफ़ा होगा, आपको हर तरह से लाब होने की संभावना है इस दिन पैसों का लेंदेन करना आपके लिए फायदे मन रहेगा, अगर कहीं निवेश करना है तो जरूर कीजे, आज का निवेश आपको अच्छा फायदा दिला सकता है ये दिन आपके परिवार वालों के साथ मजे में बितेगा, जी हाँ, दूसरा घर कुटुम्ब का स्थान भी माना जाता है आपके परिवार में इस दिन कोई छोटा मोटा function भी हो सकता है पारिवारिक सुख के मामले में आज का दिन बहुत अच्छा है आप अपने परिवार को वक्त दे पाएंगे अगर इस दिन आप थोड़ा वक्त निकाल सके अपने परिवार के लिए तो परिवार के साथ एंजॉय करे घूमने फिरने जाए तो बहुत अच्छा रहेगा सेकंड हाउस आपके कुटुम्ब से परिवार से और धन से जुड़ा हुआ है ग्रहुं की पोजीशन आपके ही फेवर में होने के कारण पारिवारिक वधन के मामले में काफी लाब मिलने वाला है अगर किसी से मनमुटाव या तकरार है तो आज रिष्टे अच्छे बनेंगे बिजनेस में मुनाफ़ा वधन प्राप्ति के मोके मिलेंगे धन प्राप्ति के नए नए रास्ते भी इस समय में मिल सकते है स्टूडन्स के लिए भी ये समय बहुत अच्छा रहने वाला है स्टूडन्स इस दिन अच्छी एकागरता से पढ़ाई कर पाएंगे पढ़ाई करने में मन भी लगेगा विद्यार्थियों को आज अपने फ्यूचर के लिए प्लानिंग करना अच्छा रहेगा जी हाँ अपने फ्यूचर के लिए प्लानिंग करने के लिए ये दिन बहुत बढ़िया है प्लानिंग जरूर करे अगर कोई exam है किसी competitive exam की तयारी में जुटे है तो समय आपके साथ है बिलकुल चिंता ना करे विदेश दाने के मोके भी इस समय में आपको मिल सकते है या विदेश से धन कमाने के मोके भी इस समय में आपको मिल सकते है तो मोकों का फाइदा जरूर उठाए अगर personal life की बात करते है लव life की बात करते है तो लव life के लिए ये दिन बहुत अच्छा रहेगा अपना प्यार व्यक्त करने के लिए ये समय अच्छा है married life में मदूरता रहेगी पार्टनर एक दुसरे को अच्छे तरीके से समझ सकेंगे अच्छने या तकरार दूर होती रिखेगी अगर किसी को प्रपोज करना है तो समय अच्छा है कर सकते है सफलता मिलने की पूरी संभावना रहेगी आज का दिन प्रसन्यताव आनन से भरपूर रहेगा इस वज़े से दिन का पूरा लाव उठाए दिन को पूरी तरे से एंज़ोई करने की कोशिश जरूर करे अगर स्वास्ति की बात करते है, सेहत की बात करते है तो इस दिन स्वास्ति से जुड़ी कोई भी परिशानी नहीं होगी दिन आनन से भरपूर होगा जो पहले से बीमार है उन्हें भी आराम मिल सकता है अपने खान पान पर ध्यान दे, योगा करे, प्रानायाम करे और सुबे का टहलना शुरूर रखे अगर आपको ये जान करें अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक जरूर करे दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मारग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा